वर्ण विचार। जब हम मुख से बोलते हैं तो हमारे मुख से बहुत सी ध्वनियाँ निकलती हैं। इन ध्वनियों को हम वर्ण कहते हैं। ये ध्वनियाँ ही हिंदी भाषा में अक्षर या वर्ण कहलाती हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्णों को और छोटा नहीं किया जा सकता, इसके टुकड़े नहीं हो सकते। शब्दों की ध्वनियाँ इस प्रकार बनती हैं। कलम। कलम की ध्वनि है क, अ, ल, अ, म, अ। बाजार। बाजार की ध्वनि है ब, आ, ज, आ, र, अ। सेब की ध्वनि है सेब, स, ए, ब, आ। भाषा की छोटी से छोटी ध्वनि को प्रकट करने वाले चिन्हों को वर्ण कहते हैं। हिंदी वर्णमाला के वर्णों को दो भागों में बांटा जाता है, स्वर, व्यंजन। स्वर। हिंदी में कुल 11 स्वर होते हैं, जिन स्वरों के उच्चारण में मुख से वायु बिना किसी रुकावट के निकलती है, उन्हें हम स्वर कहते हैं। स्वर के उच्चारण में किसी वर्ण की सहायता की आवश्यकता नहीं होती। हिंदी में निम्न स्वर हैं: अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ए, ओ, ओ। अंग। इसका चिन्ह अंग की मात्रा है। इसका उच्चारण नाक से होता है, जैसे गंगा, संत, अंक, चंचल आदि। इसे अनुस्वार कहते हैं। अचंद्रबिंदु। इसका चिन्ह चंद्रबिंदु है। इसका उच्चारण नाक और गले दोनों से होता है, जैसे माँ, गाँव, हंसना आदि। इसे अनुनासिक स्वर कहते हैं। अह। इसका चिन्ह दो बिंदियाँ है। इसका प्रयोग व्यंजन के बाद किया जाता है। इसका उच्चारण ह की तरह होता है। इसे विसर्ग कहते हैं, जैसे अतः, प्रायः, पुनः आदि।
व्यंजन। हिंदी में कुल 33 व्यंजन होते हैं। जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से वायु रुकावट के साथ बाहर निकलती है उन्हें हम व्यंजन कहते हैं। व्यंजनों के उच्चारण में स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है। हिंदी में निम्न व्यंजन हैं।
क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह।
सभी व्यंजनों में अ की ध्वनि मिली होती है। संयुक्त व्यंजन। जो शब्द दो व्यंजनों के मेल या जोड़ से बनते हैं उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। हिंदी भाषा में 4 संयुक्त व्यंजन हैं। ये हैं क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। उदाहरण: क्ष, क, श, क्षमा, कक्षा। त्र, त, र, तंत्र, मात्रा, छात्र। ज्ञ, ज, ण, ज्ञान, ज्ञानी, यज्ञ। श्र, श, र, श्रम, परिश्रम, आश्रम। मात्राएं। व्यंजनों के साथ स्वरों की मात्राएं। प्रत्येक स्वर की अपनी मात्रा होती है। इन मात्राओं के अपने विशेष चिन्ह हैं। जब व्यंजन के बाद कोई स्वर आता है तो उसका रूप बदल जाता है। स्वर के इस बदले हुए रूप ही मात्रा कहलाते हैं। अ, कोई मात्रा नहीं। क, अ, क, कर, कल। आ की मात्रा क, आ, का, कार, काला। छोटी ई, छोटी ई की मात्रा क, छोटी ई की मात्रा की, किसका, किसान। बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा क, बड़ी ई की मात्रा की, कीमत। छोटा ऊ, छोटे ऊ की मात्रा क, छोटे ऊ की मात्रा कु, कुछ। बड़ा ऊ, बड़े ऊ की मात्रा क, बड़े ऊ की मात्रा कु, कूद। री, री की मात्रा क, री, क्री, कृपा। छोटा ए, छोटे ए की मात्रा क, छोटे ए की मात्रा के, केला। बड़ा ए, बड़े ए की मात्रा क, बड़े ए की मात्रा के, कैसा। ओ, ओ की मात्रा क, ओ, को, कोयल, कोई। औ, औ की मात्रा क, औ, कौ, कौवा। स्वरों का मूल रूप। इन स्वरों का प्रयोग मूल रूप में भी किया जाता है। अ, अनार, अखरोट। आ, आग, आसमान। छोटी ई, इमली, इमारत। बड़ी ई, ईद, ईमानदार। छोटा ऊ, उल्लू, उपहार। बड़ा ऊ, ऊपर, ऊन। री, ऋषि, ऋषभ। छोटा ए, एड़ी, एक। बड़ा ए, ऐनक, ऐसा। ओ, ओखली, ओस। औ, औषधि, औरत। वर्णमाला। वर्णमाला वर्गों का निश्चित क्रम समूह होता है। जब वर्णों, स्वर और व्यंजन को एक साथ क्रम में लगा दिया जाए तो उसे वर्णमाला कहते हैं।
हर भाषा की अपनी एक वर्णमाला होती है। अंग्रेजी भाषा में 26 वर्णों की वर्णमाला होती है, जिन्हें Alphabets कहा जाता है। हिंदी भाषा में 44 वर्ण हैं, 11 स्वर और 33 व्यंजन। कुछ तथ्य। अंग्रेजी भाषा के प्रभाव के कारण आ को भी स्वर में ले लिया गया है, जैसे हाल, ऑफिस, बाक्स। ड और ढ वर्णों के नीचे बिंदु लगाकर ड और ढ ध्वनियाँ बनती हैं। इन्हें भी व्यंजन के रूप में अपनाया गया है, जैसे घोड़ा, चढ़ना, गुड़, पढ़ना। र वर्ण से बनने वाले शब्द और प्रयोग। र रात, राम, रचना। र रेफ की मात्रा, कर्ण, सर्प, वर्षा। र पदेन की मात्रा, ट्रेन, ड्रामा, राष्ट्र। र पदेन की मात्रा, प्रकार, प्रथम, प्रलय, ग्राहक।
For more entertainment, log on and subscribe to www.youtube.com/VenusKidsWorld.